नमस्कार, पेप्टिक टाइम अदबर्दी समचार में आपका स्वागत है, मैं हूँ शिवेंद शुक्ला वैश्वेक महामारी कोरोना का कहर बाला घाट जिले में बढ़ता ही जा रहा है हम आपको बता दें कि 1400 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बाला घाट में पहुँच चुकी है अब इस पर स्वास्ते सुविधाओं पर सवाल या निशान लगना लाजमी है कि आखिर कार किस तरीके से इसको कंट्रोल किया जा रहा है और क्या कमी रह गई जिसकी वज़े से संख्या लगातार बढ़ रही है कोविध-19 के मरीजों को समय पर इलाज मिले ये वक्त की जरूरत है जिसके लिए समय पर रिपोर्ट मिलना अतियाविशक है कोरोना प्रोटोकॉल के मुताबिक अगर किसी वक्ती को सर्दी खांसी बुखार हो और सांस लेने में तकलीफ हो रही हो तो इसे कोरोना का प्रारम भी लक्षन माना जाता है स्वास्तिभाग इसके लिए कही तरह की संचार माध्मों का उप्योग कर जन्यन तक अपनी बात पहुचा रहा है सबसे बड़ी परिशानी जो सामने आ रही है वो है लिए गए सेंपल की रिपोर्ट में देरी जिसके वज़े से मरीज के इलाज में देरी हो जाती है और मामला क्रिटिकल हो जाता है जिले के वरिष्ट डॉक्टर तथा हिर्दारूग विशेशक डॉक्टर सी एस चतुर मोहता ने इस विशेशक पर चिंता जताते हुए कहा कि कोविड-19 के मरीजों का इलाज संभव है बशरते इसकी पहचान समय पर हो सके कोरोना एक वैश्विक महमारी बन गया है और अच्छे-च्छे देशों में भी जो संसाधन और जो संगठत होके जो काम करने की प्रकरिया है ये कहीं न कहीं कुछ खामिया इसमें नजार आती है और इसके लिए समसे ज़्यादा जरूरी है कि जितना जल्दी इसका डिटेक्शन होगा और जितने जल्दी हम पेशन को या जो कैरियर है उसको अगर हम डिटेक्ट कर लेंगे उतने जल्दी और आसानी हम उस इस्तिति को कंट्रोल कर सकेंगे और इसके लिए सबसे ज़्यादा जलूरी है कि जितने जल्दी टेस्ट अगर होते हैं और टेस्ट की रिपूर्ट जितने जल्दी आती है उतना ही आसान रहेगा बीमारी का इलाज करना और उसको कंटूर्ण करना बाला घाट जिले में देखा जा रहा है कि रिपूर्ट कि और उसको कोई भी मरीज एकदम से पूरे लक्षान उसके ऊपर नजर नहीं आते हैं और कई बार संदे के आधार पर अगर पम चाहते हैं फिलाज करना है या भरती करना है तो उसके पहले चल्द करनेमिद्स करने बहुत जोरूरी है कि हम प्रthey qui करें या इसको कोई डिकत कोविट सेंटर में भेजें निशीत थोर से क्योंकि महानगरों की तुल्ना में बालागाट जिलाश्पतार और बालागाट के जो प्रावेट उसमें भी महानगरों की तर्ष पर उतिनी सुविधाय उपलक्त नहीं है क्योंकि क्या होता है कि छोटी जगा है अगर कोवीट का मरीज भरती करते हैं बिल लंबा चोड़ा बनता है तो डॉक्टर आलोचना के शिकार बनते हैं और नहीं करते हैं तो फिर आलोचना के शिकार बनते हैं कि यह कुछ कर नहीं नहीं है यहां सुविधा नहीं है इन सब ब लोगों ने भी अपना सहीव पूरा देने का वो किया है। लेकिन इस सब के बीच में एक कॉडिनेशन और एक साधन की उपलब्द था। यह बहुत बड़ा बहुत है। वापस हो जाते हैं। डॉक्टर चतुर मोता वैसे तो यहां मरीजों के इलाज की सुविधाओं की सराहना करते हैं। लेकिन रिपोर्ट आने में हो रही देरी को आड़े हाथ भी ले रहे हैं। पूरे मामले पर जब सीमेचो डॉक्टर मनुष पांडे से बात की गई तो उन यहां में हमारे हां और जिसके लगबर हमारे पास 500 बेड़ी इसके अलावा हमारे पास में बईयारा व विर्षा में भी तमने पद्री बेड़ बना करेक्ट हो दिए। अपर इनको आक्सियन सपोर्ट लगेगा। इनके लिए हमारा ITP 6 है। इस बुरी के आईके इस बुरी कोविक के सस्पेक्ट अगर आएंगे और उनको सांस में समझे समझ से हो जी तो पूर रखने के लिए। और 17 बेड़ एक I.C.E. इस बुरी चाहिए। सर अभी इस समय अपनी जो टूनाट रेव है। वो बंद है। हाटूनाट रेख के ये जो समागरी हमको सांस से फ्राफ को रहे है। तो में बंद है। क्योंकि उसके जगह में हम अभी रेक्ट इंटिजन टेस्ट और RTP PCR टेस्ट कर रहे है। क्योंकि हम शिनवाड़ कुसके। अगर किसी का सेंपल बेजा जाता है शिनवाड़ कुछा रहे है। उनको भी एक तारिक से उनको भी मतलब फिवार और बहुत ज्यादा खासी होने लगी थी उनको अगर दो तीन दिन में उनकी हलत बहुत गिर गई थी और जो ऑक्सिजन लेवल है वह भी 92 के खरीक आ गेया था। तो क्या उनके टेस्ट हुआ था। तो उनका भी हुआ मारी बेटी है और बेटी की बेटी है। हम उनका भी टेस्ट हुआ और पदमेश का भी हुआ, सबका टेस्ट हुआ, हम चारों पॉजिटिव आये, लेकिन पदमेश नेगटिव आया था तो उनकी रिपोर्ट कितने दिन में आपको उप्राइब हो गई? उनकी रिपोर्ट पांट छे साथ तारिक को आई है, एक तारिक को उप्राइब हो गई है, उसे बीच में उनको आक्सिजन उगेरा उपलब्द कराई गई है? मतलब ज्यादा उनकी तद्वियत खराब हो गई थी तो उनको भोपाल हमारे जेट जी बोले बोपाल लेके चलते करके खाए तो भोपाल तो ने गए, विदीशा में ही, मतलब विदीशा आदा हंता पहले पड़ता है वहां पर रुके वो और वही पर उनका ट्रेटमेंट चालो हुआ और वहां जाने तक तो बहुत प्यादा हालत एकदम गिर गई थी उनकी हालता बाला घाट में उनके इलाज को लेकर कोई समीधर नहीं देगी नहीं यहां तो क्या ऐसा बूलते हैं कि जब तक का रिपोर्ट नहीं आती है तब तक तो कोई डॉक्टर ना तो एडमिशन मतलब एडमिट करते हैं और नहीं कोई दवाई देते हैं तो ठीक है कि हमारे जेट जी और उनके लड़के दोनों डॉक्टर है हमारा इलाज दुरंट-दुरंट हो गया लेकिन जो आम आदमी है उनके साथ तो क्या होता होगा जिनके कोई परीचे में डॉक्टर नहीं है या फिर कोई नहीं है